Hello everybody, ये क्वेश्चन पेपर है दिसंबर 2019 CSIR net, जैसा कि आप सब लोग दे ही चुके हैं एग्जाम, और आज आंसर की आ गई है। It is 1st of January I think. Question like बड़ा जबरदस्त आपको सरप्राइज दिया, न्यू ईयर का सरप्राइज। तो न्यू ईयर गिफ्ट में मैं आपको इस वक्त दे रहा हूँ वो आंसर की जिसको देख के आप जरा जल्दी से चेक कर पाएंगे। किसी भी आंसर की अभी कोई श्योरिटी नहीं है। CSIR is the answer, the final answer. आपको अपने कोई भी ऑब्जेक्शंस लगाने हैं तो आप मेरी मदद ले सकते हैं, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर आप लिख लीजिए 9314503070। स्टार्ट करूंगा मैं क्वेश्चन नंबर 1 से, जो कि इस वक्त यहाँ आपकी स्क्रीन के ऊपर है, और इसको मैं इस वक्त रेड ऑप्ट कर रहा हूँ। And starting from the question number 1, question number 1 का आंसर CSIR की तरफ से answer number 2, then question number 2 answer number 2। आप अपनी चॉइस को देखते जाइएगा। This is a multiple choice exam, has 4 questions and each with the 4 answer choice and every question is having one correct answer. What is the probability that all answer correct by independent random guesses each one? वो एक फेमस सा सवाल है। क्वेश्चन नंबर 3 के लिए answer number 1। I hope question number 2 के लिए I have already given the question number answer choice 2। Cyclist वाला क्वेश्चन है। मेरे ख्याल से सबकी जो की है वो अलग अलग जगह पर है, क्वेश्चन सबका अलग अलग जगह पर है और की रैंडमाइज्ड है। तो आपके पास जो PDF आया है उसको आप देखिए और यहाँ पर क्वेश्चन को देख के आप अपना अपना मार्क कर लीजिए, तो मेरे ख्याल से ज्यादा आसानी होगी। अदरवाइज काफी सारे घंटे लग जाएंगे। CSIR का जो की है, ये मैं CSIR का की दे रहा हूँ, मेरा अपना की नहीं है। We are Aadhaar Institute, I hope you all know Aadhaar Institute at Jaipur. और एक जो बढ़िया सा अभी मेरे को कमेंट आया एक बच्चे का कि सारे के सारे क्वेश्चन एक्चुअली हमारे नोट्स में से, हमारे वीडियोस में से आए हैं, वो बड़ी संतुष्टि देता है। And we are actually iGuruji app. हो सकता है आप में से कई लोगों ने डाउनलोड कर रखा हो, मैं दोबारा लिख दूं iGuruji। इसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, एंड्रॉइड एप्लीकेशन है। क्वेश्चन नंबर 3 का answer 1, question number 4 answer 2 that is south, question number 5 answer number 3 that is C graph, question number 6 answer number 2, B is the most preferred, question number 7 based on the chart shown answer is 3 according to CSIR, that is the D choice, thrice wala. Question number 8, 7 ka hoega, 8 is a choice fourth, question number 9 choice 2, question number 10 choice 3, question 11 choice 2, question 12 choice 4, question 13 choice 3, question 14 choice 4, question 15 choice 4, question 16 choice 2, Question 17 choice 3, question 18 choice 4, question 19 choice 3 and question 20 is choice 4। थोड़ा सा देख लीजिएगा, CSIR की की है, मुझसे भी हो सकता है कुछ मार्किंग करने में गलत हो गया हो। आंसर्स को हमने CSIR की की से निकाला है जो कि आपके ऑब्जेक्शन वाले सेक्शन में दी हुई है। हो सकता है आप में से कई लोगों को इसको आंसर निकालने में थोड़ी बहुत कठिनाई हुई हो, मेरे ख्याल से ये ज्यादा आसान तरीका है काम करने। ये आपका सेक्शन बी शुरू यहाँ से होता है, इसको क्वेश्चन नंबर 1 कहा गया है, बट असल में ये मेरे हिसाब से 21वां क्वेश्चन होता है हमारा। Interacting genes which are involved in the producing continuous variation in the phenotype in a population is known as, it is QTL. QTL analysis आपने सुना होगा। लेक में आपका एक bottom up top down control है। कम्युनिटी में इकोलॉजी में मैंने काफी डिटेल में आप लोगों से डिस्कस किया हुआ है। Answer is third. The Agrobacterium tumefaciens famous चीज है, अगेन वही TI plasmid की छोटी सी एक स्टोरी होती है कोई ना कोई सी, एंड the answer is 4, जिसमें ओपाइन कैटाबॉलिज्म के बारे में बात की थी। और ये मैंने, अगर आपने ध्यान दिया हो तो मैंने RDT का एक वीडियो लिया था यूट्यूब के ऊपर, उसमें काफी डिटेल में इसको डिस्कस किया था। ये not required क्योंकि मामला है ये ओपाइन वगैरह वो तब यूज करता है जब एज ए बैक्टीरियम होता है, और यहाँ ये ट्रांसजेनिक वाली बात चल रही है पूरी की पूरी। फोर्थ निडेरियन के बारे में है, बहुत फेमस चीज है। निडेरियन को हम डिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं, I think most of you know it. और वहीं पर जो ही अगली स्टेज पर आते हो आप टीनोफोरा में, वहां ट्रिप्लोब्लास्टिक बोला जाता है। वैसे तो आप में से ज्यादातर सबको पता है। Question number 5 is the third choice, it is phytochrome interacting factor. इसके ऊपर पिछले साल एक पिछले या पिछले से पिछली बार में एक सेक्शन सी का सवाल था। Question number 6, it is answer number 4। मैं आपको बता दूं कि इस वक्त ये सेक्शन बी चल रहा है पूरा का पूरा, और मैं डायरेक्टली आंसर्स लिख रहा हूं। CSIR ने जो आपको आंसर्स दिए हैं, ऑब्जेक्शन अगर कोई है तो आप मुझे बताइएगा। अभी मैंने इसको पूरा खुद से अपने लेवल पे चेक नहीं किया है। आज 1 जनवरी है और इस दिन आप असल में सिर्फ इस वक्त आंसर ही बता सकते हैं, क्योंकि डिस्कशन वगैरह में मुझे काफी सारा समय लगेगा। ओवरऑल आप लोगों ने पिछली बार भी मुझे काफी सराहा था, अराउंड 25,000 के लगभग मेरे व्यूज थे, उसके लिए आपका धन्यवाद जिन्होंने देखा हो। Question number 7, the answer is third. Question number 8, answer is first, it is superficial cleavage. Centrolecithal में सारा मामला यही होता है क्योंकि जो बीच में यॉक होता है। Question number 9, it is answer is second, transferrin receptors, जो कि खुद ही एंडोसाइटोज हो जाते हैं पूरी तरह से, रिसेप्टर और लिगेंड भी, मेनली जो अपना फेरस है उसके ट्रांसपोर्ट में काम आता है। Question number 10, it is second answer, that is lacking the oncogene. Oncogene बाद में बदलते हैं। Which of the following factor वाली जो बात है, that is question number 31 या 11, the answer is second, abscisic acid.
<coughs> इसको मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा अगले 24 से 48 घंटे में, इसका डिटेल डिस्कशन आएगा विद ऑब्जेक्शंस। अगर आपको लगता है फ्रूटफुल है तो ऑब्वियसली आप अपना ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं CSIR में। कहानी वही है, 1000 रुपये आपको देने पड़ेंगे। Now this 12th question answer is second, मैं इसको भी बता दूं वापस से सेकंड। Then 13th जो कि आपका which one of the following statement regarding amino acid वाली जो बात है, that is your second answer. 14 first answer, again 12th level का क्वेश्चन था, टिपिकल वाला, क्लॉगिंग 12th का क्वेश्चन है, नीट में आया हुआ क्वेश्चन था। 15 में नंबर 1, then 16 1, bacterial growth की जो बात की जा रही है पूरी की पूरी। आप अपना जो PDF है उसको थोड़ा सा आपको परेशानी होगी, बट एटलीस्ट लैंग्वेज देख के आपको आंसर टिक करना आसान रहेगा। अपने पीसी पे अगर आपने खोल रखा है तो उस पर आप मार्क करते जाइए, और जो मोबाइल में अगर आपने अपनी PDF खोल रखी है तो मोबाइल में PDF पे राइट करने के ऑप्शंस आते हैं, वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लीजिएगा। Then come 17, 17 में answer is third, root cap. 18 answer is third, 19 answer is 2। Synapsin is a famous thing जिसमें कि हम बात करते हैं सिनेप्टाब्रेविन, सिंटैक्सिन, वहां पर आता है साइनेप्सिन, लेकिन उसमें से आपसे ये पूछा गया टेथरिंग करने के लिए कौन सा इस्तेमाल होता है। पूरा का पूरा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन था ये। 20th में आंसर is second. 21st, वैसे मैंने अभी तक पूरा पढ़ा नहीं है ये मेरा, अगर आपने मेरा अटेंड किया है वीडियो, अगर मैं वीडियो कोर्स ले रखा है तो ये एग्जैक्टली ये की ये चीज मैंने एक्सप्लेन की हुई है वीडियो कोर्स में, जिसमें हिस्टोन का जो मॉडिफिकेशन का जो हमारा वीडियो है, that is chromatin remodelling, उसमें हमने एग्जैक्टली हर एक पॉइंट पर डिस्कशन किया है इस पर, and the answer is second. 22 answer is 4, 23rd answer is 2, 25, 23rd, 24 it is fourth। ये कैलकुलेशन था मेरे ख्याल से, ये हमारा बायोफिजिकल का वीडियो है उसके अंदर ये कैलकुलेशन है पूरी की पूरी, एग्जैक्ट वही सवाल। Then ये पॉपुलेशन इकोलॉजी का सिंपल सा सवाल मेरे ख्याल से, या बैक्टीरिया का है वैसे तो बहुत फेमस सवाल है। N T is equal to N0 to power n, ये रहा शायद 25 में थर्ड, बहुत फेमस बच्चों का सवाल है, 12th level का सवाल है ये। तो मेरे हिसाब से question paper was easy. Then 26 is a 4, 27 is third, 28 is third, 29 is first, 30 that is 2, 31 that is 2, 32 3, 34, sorry 32 is 3, 33 is 2, 34 2। ये फेमस सवाल है आपका नेगेटिव रेगुलेटर वाइंडिंग, क्योंकि अगर कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा होती है तो ये एक नेगेटिव रेगुलेटर हो जाता है, और अगर कंसंट्रेशन कम रहती है तो आप पॉजिटिव रेगुलेटर होता है। एक ही चीज़ को बंद चालू बंद चालू ये कर सकता है, अगर आपने O1 O2 O3 के बारे में पढ़ा है तो। बहुत फेमस सवाल है। और उल्टी तरफ चलता है O3 O2 O1। I hope you must be knowing it. 5 it is second, 6 is fourth, then 7 is third, 8 third, 9 fourth, then 60 that is your 40, 40 में 2। ब्लास्टोसिस्ट की जो भी सेल होती है आपका, जो अगर आपने ध्यान दिया हो तो आजकल जो बड़े हॉस्पिटल हैं वहां पर एजेंट्स आते हैं रिलायंस लाइफ साइंस के और 2-3 और कंपनीज के, जो कि कहते हैं कि हम आपकी स्टेम सेल्स को प्रिजर्व करके रखेंगे 21 साल तक या ऐसा कुछ होता है, और उसका वो अच्छा खासा चार्ज लेते हैं। तो वो यही होती है आपकी इनर सेल मास से निकली हुई जो एम्ब्रियोनिक स्टेम सेल्स होती हैं। I hope आपने पढ़ा होगा। Okay, then 61 1 40, not 61 41। मेरी आदत वही वाली पड़ी हुई है जो पुराने ज़माने में नंबर्स चलते थे। खैर 60 42 it is 1। कठिन क्वेश्चन में से होगा, first mammal to become extinct as a result of climate change. Gangetic dolphin अभी एक्सटिंक्ट नहीं हुई है, ध्यान रहे। 4 43 में 4, ये आपके स्पेशलाइज्ड फैटी एसिड्स कैटेगरी कहे जाते हैं। Then 44 2, 45 1, 46 4, 47 2, 48 3, 49 1। क्वेश्चन को सब लोग ध्यान से पढ़ेंगे, अपना वीडियो बार बार रोक सकते हैं आप चाहें तो, बट मुझे नहीं पता कौन से वाले ऑर्डर की क्या की है। Then 50, which one of the following show complete metamorphosis in all three orders? It is the, ये आपके जो अपने गिलबर्ट की बुक है उसमें एग्जैक्टली डायग्राम दे रखा है इस चीज का, अगर आपने ध्यान दिया हो तो। Then section C यहाँ से शुरू होता है।
Given below the adaptation are seen in the various group of the animals. इस तरह की चीजें हैं। The combination of adaptation, flight, bird flight, पक्षी को उड़ने के लिए क्या चाहिए, ये तो संभव ही नहीं है, तो एफ कहीं भी आ रहा है तो उड़ा देना उसको, ये हटा दिया, ये तो हो ही नहीं सकता। और स्ट्रीमलाइन बॉडी चाहिए ही चाहिए। Will be, मैं ज़्यादा डिटेल में डिस्कशन बाद में करूंगा। Answer is 1। मैं आपको बता दूं कि इसका जो डिटेल डिस्कशन है वो आप iGuruji के ऊपर देख सकते हो एक या दो दिन बाद। इसमें हर एक सेक्शन के मैं अलग अलग वीडियो बनाऊंगा और iGuruji app download करने के बाद आप उसके वीडियो कोर्स में जाइए। वीडियो कोर्स में जो फ्री सेक्शन है, फ्री सीरीज एक होगी आपकी फ्री सीरीज, वहां पर इनके डिटेल एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं आप। मैं यूट्यूब पर नहीं डालूंगा, यूट्यूब पर आप सिर्फ की देख लीजिए। अगर आपको लग रहा है कि कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन आपने जो किया है वो सही है और आपको उसके प्रूफ वगैरह चाहिए तो मैं प्रूफ के साथ पूरी की पूरी ये जो इसकी वीडियो होगी वो डालूंगा, तो आप एक दो दिन बाद आप देख लीजिएगा। Question number 70, that is 2, answer is 2। ये आपका सेल साइकिल का बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत फेमस क्वेश्चन है आपके ब्रूस एल्बर्ट्स, अगर आपने पढ़ी है तो ब्रूस एल्बर्ट्स में सीधे सीधे के सीधे क्वेश्चन था ये। थर्ड में third. Question number 4, that is choice 1। Question number 5 choice 2। ये आपका मैच the table था, बड़ा अच्छा क्वेश्चन लग रहा है मुझे तो, ये RT-PCR पर बेस रहा होगा मुख्य रूप से। क्वेश्चन नंबर 6 एनिमल फिजियो का क्वेश्चन है। वैसे एक और चीज बता दूं, जो रिटन पेपर और ये जो कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें एक चीज पूरी तरह से बिगड़ चुकी है, that is the ordering. पहले का जो कैलकुलेशन होता था कि भाई पीछे की तरफ आपके टूल्स एंड टेक्निक्स आएगा, शुरू में बायोकेमिस्ट्री आएगा, ऐसा इस क्वेश्चन पेपर में बिल्कुल भी फॉलो नहीं हो रहा। तो आपको पूरे 75 क्वेश्चंस के थ्रू गो थ्रू होना ही पड़ेगा सेक्शन सी में स्पेशली। 6 में answer is 1, 7 answer is 2, 8 answer is 2 and then 9 answer is 4। आप इन क्वेश्चंस को देखते जाइएगा, मैं रफ्तार थोड़ी सी धीमे कर रहा हूँ। 10 ये जेनेटिक्स का कोई क्वेश्चन है, मेरे ख्याल से कुछ इन्वर्जन वगैरह पूछा है, मैंने अभी क्वेश्चन पढ़ा नहीं है। Answer is 4। Then 1 that is 11 answer is 3। आप इमेजेस को देखते जाएं, धीरे धीरे पढ़ते जाएं। Then 2 that is 12, it was not a mechanism of the species coexistence, that is 3। Niche overlap नहीं करना चाहिए। Then 3 answer is 3, 4 84 answer is 2, that is 15 answer is 1, 16 answer is 2। ये मॉलिक्यूलर बायोलॉजी का बेसिक सा सवाल है, मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा कठिन नहीं होना चाहिए। डाप फे बेस्ड है, उसमें अलग अलग चीज़ों के फंक्शन पूछे हैं।
that is third, 17 में, 18 में 4, 19 में that is third. ये क्वेश्चन बड़ा है और इसको मैंने यहाँ आंसर किया है। 20, क्वेश्चन नंबर 20 में answer is third. Question number 21 answer is 2, question number 22 answer is 2, 23 answer is 4। इन सभी के एक्सप्लेनेशन आप iGuruji के ऊपर देख सकते हैं, एक या दो दिनों के अंदर डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं हर एक का दूंगा और कैसे इनको सॉल्व किया गया होगा। और अगर कोई ऑब्जेक्शन है तो मैं अगले 24 घंटे में कोशिश करूंगा इसको सही समय पर आपके लिए ला सकूं। 24 the answer third, मेरे ख्याल से 23 मैंने कर दिया है। 25, ये मेरे आंसर नहीं है, सारे के सारे CSIR के आंसर हैं। CSIR December 2019। 5 it is 4, 6 third, 7 4, 8, 28 is 2, 29 third, 30th that is third. इस पर पहले सवाल आया हुआ है MIR पे, यस आया हुआ है इस पे सवाल। 1 31 that is 4, 32 32 is third, इसको मिटा दूं। Then 33 2, ये अगेन आपके पॉपुलेशन ग्रोथ कर्व का है। This is what is called specific growth rate versus N. Specific growth rate है, ये फार्मूला है ये mainly. Then 4 34 it's third, 35 third, 36 1, 37 1, 38 4, 39 1, 40 2, 41 third. Explanation आप देखते जाइएगा। It is 41 third, 42 1। मेरे ख्याल से जल्दी जल्दी करने में आपको चेक करने में आसानी रहेगी, इसलिए इसको मैं जल्दी बना रहा हूँ। Otherwise I could have gone for the explanation जो कि लगभग 2.5 से 3 घंटे का होता, बट अभी न तो मेरे पास समय और न मैंने इसको पूरा किया है, सच तो यही है। 43rd it is second, 44, और हो सकता है किसी का ये पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन होगा तो उसका चेक जल्दी हो जाएगा। Then 44 answer is second, 45 answer is 1, 46 answer is 2, 47 answer is 3, 48 answer is 1, 49 answer is 4, then 50 answer is 1, then 51 answer is third, 52 second, 53 fourth, 54 answer is second, 55 answer is 1। बड़ा क्वेश्चन था इसलिए दो स्लाइड्स में लिया है मैंने। 56 यही बड़ा क्वेश्चन है, ये फेमस सवाल है किस चीज का, कम्युनिटी डाइवर्सिटी का। Okay, then 56 1, 57 4, 58 1, 59 4, 60 4, 61 that is 1, 62 is 1, 63 4, 64 1, 65 3, 66 2, 67 2, 68 4, 69, 4। वैसे हो सकता है कुछ लोगों का ये ऑर्डर ना हो क्वेश्चन पेपर का, प्लीज डिसलाइक मत कीजिएगा कि मैं एक ही का बना सकता हूँ और मेरे पास एक ही क्वेश्चन पेपर था जिसको कि मैंने ऑर्डर किया है। मेरे ख्याल से 4 से 5 तरह के अलग अलग ऑर्डर होने चाहिए। 4 से 5 अलग अलग तरह के वीडियो में आप फिर अगेन कंफ्यूज होते हैं कि कौन सा वाला एक्चुअली आपका है। तो आपको सिर्फ क्वेश्चन की थ्योरी देखनी है यहाँ पर और आंसर को देखना। आंसर की चॉइसेस ऑर्डर सबका सेम होगा, उसके लिए आप निश्चिंत रहिए, ठीक है। 69 it is 4, then 70 it is 2, 71 answer is 1, 72 answer is third, 73 answer is third, 74 answer is 4 and 75 answer is 2. So this is all about your answer key. आपको कुछ नहीं करना है, क्वेश्चन की थ्योरी को देखना है और चॉइसेस को देखना है, कोई अंतर नहीं आने वाला है। थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, मैंने तो ठीक है आपको जल्दी से बता दिया, बट थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे आंसर आसानी से चेक होगा। अदरवाइज आप CSIR की साइट पे जाइए, अपना लॉगिन कीजिए, लॉगिन करने के बाद जो ऑब्जेक्शन वाला ऑप्शन है उसको आप क्लिक करेंगे तो एग्जैक्ट आंसर वहां से आपको मिल जाएंगे। ये मैंने वहीं से बनाया है।